IPL 2023 के लिए चैनली सूपर किंग्स में सामेल होगा सबसे खतरनाक बल्लेवाज वहीं चैनली सूपर किंग्स का दिगज खिलाडी लेगा सन्यास जानेंगे क्या है पूरी ख़बर वीडियो को पूरा देखें चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब करें अगर आपको भी लगता है कि IPL 2023 में चैनली सूपर किंग्स की टीम एक खिताब जीत सकती है तो इस वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें आप सभी चैनली सोपर किंग्स फैंस के लिए हमने एक अलग से टेलीग्राम चैनल बनाया है जहां पर खास चैनली से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले मिलती है अगर आप इस टेलीग्राम चैनल को जोईन करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी IPL 2003 से पहले चैनली सोपर किंग्स की टीम में एक दिगज बल्लिवाज सामिल हो सकता है आपको बता दें इस बल्लिवाज का प्रदर्सन घरेलू क्रिकेट में लाजबाव रहा है हम बात कर रहे हैं समर्थ ब्यास की समर्थ ब्यास सौराष्ट के एक बिस्भू टक बल्लिवाज है सेद मुझताकली ट्रोफी 2022 में समर्थ ब्यास ने सबसे ज़्यादा सतक ठोके हैं इसके अलावा बिजय हजारे ट्रोफी में भी समर्थ ब्यास ने 12 सतक लगाया है समर्थ ब्यास अगर चैनली सोपर किंग्स की टीम में सामिल होते हैं तो वो चैनली सोपर किंग्स के लिए X-Factor सावित हो सकते हैं यहाँ पर चैनली सोपर किंग्स से जुड़ी एक और बड़ी अपडेट आ रही है चैनली सोपर किंग्स के दिगज खिलाडी ड्वाइन ब्रावो जल्द ही सन्यास का एलान कर सकते हैं आपको बता दें ड्वाइन ब्रावो 49 साल के हो चुके हैं और वो सिर्फ IPL के अलावा लीग किर्केट में ही खिलते हैं वो पिछले दो सालों से उतना अच्छा प्रदर्सन नहीं कर पाए हैं जिसके लिए वो जाने जाते हैं मीडिया रेपोर्ट्स की माने तो वो बहुत ही जल्द क्रिकेट को अलविदा कह सकते हैं आपको क्या लगता है क्या ड्वाइन ब्रावो को सन्यास लेना चाहिए या फिर नहीं आप अपनी राए नीचे कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें